एक अक्टूबर से कई नियमों में बदलाव हो रहा है। इनमें एलपीजी की कीमत, पीपीएफ, क्रेडिट कार्ड से जुड़े नियम आदि शामिल हैं। एक तारीख को गैस सिलेंडर की कीमत में बदलाव होता सकता है। एचडीएफसी बैंक ने स्मार्ट बाय प्लेटफॉर्म पर एप्पल प्रोडक्ट के लिए रिवार्ड पॉइंट के रिडम्पशन को एक प्रोडक्ट हर कैलेंडर तिमाही तक सीमित कर दिया है। ये नए नियम एक अक्टूबर से लागू होंगे। एक अक्टूबर से श्रमिकों को अब बढ़ी हुई मजदूरी मिलेगी। केंद्र सरकार ने श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी दर बढ़ाकर एक हजार पैंतीस रुपये प्रतिदिन तक कर दी है। एक अक्टूबर से सुकन्या समृद्धि योजना के तहत बेटियों का अकाउंट सिर्फ कानूनी अभिभावक ही संचालित कर सकेंगे। एक दिग्गज अभिनेता mithun chakraborty के नाम एक और उपलब्धि जुड़ गई है। उन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जा रहा है। मिथुन को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। इस पुरस्कार समारोह का आयोजन 8 अक्टूबर 2024 को होगा। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने एक्स पर पोस्ट साझा कर लिखा, यह घोषणा करते हुए मुझे गर्व हो रहा है कि दादा साहब फाल्के चयन जूरी ने दिग्गज अभिनेता mithun chakraborty को भारतीय सिनेमा में उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए यह पुरस्कार देने का फैसला किया है। आठ अक्टूबर को सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। बिहार में कोसी, गंडक, बागमती नदी कहर बरपा रही है। अब तक 200 गांवों में बाढ़ का पानी घुस गया। करीब तीन लाख से ज्यादा लोग प्रभावित हैं। बिहार सरकार ने अलर्ट जारी किया है। पिछले 24 घंटे में सात तटबंध टूट गया। दरभंगा के किरतपुर प्रखंड के भभौल गांव के पास कोसी नदी का देर रात भूभौल गांव तटबंध टूट गया है। इस तटबंध के टूटने से किरतपुर प्रखंड और घनश्यामपुर प्रखंड में बाढ़ से तबाही मच गई है। वहीं सीतामढ़ी और शिवहर में कुल पांच तटबंधन को बागमती नदी की तेज धारा ने ध्वस्त कर दिया है। पश्चिम चंपारण के बघा में तटबंध टूट गया। हाल ही में Jr NTR की film Devara part one release हुई है। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन अच्छी कमाई की, लेकिन दूसरे दिन इसके कलेक्शन में तिरपन फीसदी की गिरावट नजर आई। वहीं स्त्री दो अब भी सिनेमाघरों में मजबूती के साथ टिकी हुई है। शनिवार के दिन देवरा का कलेक्शन बढ़ने की बजाय काफी ज्यादा कम हो गया। दूसरे दिन फिल्म ने तिरपन फीसदी की गिरावट के साथ अड़तीस दशमलव दो करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। फिल्म स्त्री दो बॉक्स ऑफिस पर अब भी शानदार कमाई कर रही है। रिलीज के बाद से इस फिल्म ने अब तक कई रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं। मणिपुर में कांगपोकपी जिले में हथियारबंद उग्रवादियों द्वारा दो युवाओं को अगवा किए जाने को लेकर तनाव बढ़ गया है। पुलिस और केंद्रीय सुरक्षा बल अगवा किए गए युवाओं की तलाश में पूरी जीजान से जुटे हैं। पुलिस ने बताया कि तीन दोस्तों को उग्रवादियों ने अगवा किया था, जिनमें से एक को छोड़ दिया गया है, लेकिन दो अभी भी लापता हैं। वहीं हालात को देखते हुए सीएम एन बीरेन सिंह ने रविवार को सभी विधायकों की बैठक की। सीएम ने कहा कि हम ऐसे जघन्य कृत्यों की निंदा करते हैं और हमारी सरकार उनकी सुरक्षित रिहाई सुनिश्चित करने के लिए काम कर रही है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि अगर पाकिस्तान ने भारत के साथ दोस्ताना रिश्ता रखा होता तो उसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ से मांगे गए पैकेज से भी बड़ा राहत पैकेज दिया जाता। राजनाथ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2014 से 15 में जम्मू कश्मीर के विकास के लिए जिस विशेष पैकेज की घोषणा की थी, वह अब बढ़कर नब्बे हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। जितनी रकम के लिए पूरा पाकिस्तान आईएमएफ के सामने मिन्नतें कर रहा था, उससे कहीं ज्यादा रकम जम्मू कश्मीर के लिए हमारी सरकार ने दी है। राज्य में हर भूमि के लिए एक खास यूनिक आईडी, विशिष्ट भूमि पार्सल पहचान संख्या देने की तैयारी चल रही है। इस यूनिक आईडी के जरिए ही भूमि की पूरी कुंडली मिल जाएगी। राजस्व विभाग ने तीन हजार गांव में यह काम पूरा भी कर लिया है। दिसंबर तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें प्रत्येक भूमि का एक नंबर मिलेगा, भूमि कहाँ पर है, उसके देशांतर और अक्षांश निर्देशांक, भूस्वामी की डिटेल आदि भी मिल सकेगी। यही राजस्व विभाग प्रत्येक भूमि के अंश निर्धारण संबंधित जानकारी देने की व्यवस्था की भी योजना पर काम कर रहा है। उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले में गोविंदपुरी भीमसेन रेलवे लाइन पर एक बार फिर सिलेंडर मिला है। ट्रैक पर अग्निशमन सिलेंडर देखते ही पुष्पक एक्सप्रेस के लोको पायलट ने इमरजेंसी ब्रेक लगाए। बताया जा रहा है कि सेफ्टी सिलेंडर कुछ देर पहले उधर से गुजरी कुशीनगर एक्सप्रेस में लगा था, यहाँ ट्रैक पर कैसे आया, इसकी जांच की जा रही है। बता दें कि कानपुर झांसी रूट पर Sabarmati express, Anwarganj Kasganj railway line पर कालिंदी एक्सप्रेस और कानपुर फतेहपुर रेलवे लाइन पर प्रेमपुर स्टेशन के बाद यह चौथी घटना है। पुष्पक एक्सप्रेस से पहले कुशीनगर एक्सप्रेस और गोरखपुर एक्सप्रेस भी इधर से गुजरी थीं। राज्य सरकार ने प्राकृतिक आपदाओं की सूची में लू, गर्मी की लपट को शामिल कर लिया है। इससे लू से प्रभावित व्यक्तियों को अब आर्थिक सहायता मिलेगी, जो पहले केवल बाढ़, भूकंप और आकाशीय बिजली जैसी आपदाओं पर ही उपलब्ध होती थी। यह नई अधिसूचना 2025 की गर्मियों से लागू होगी। अब यदि लू से किसी व्यक्ति की मौत होती है तो उसके परिवार को वही मुआवजा मिलेगा जो अन्य प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित लोगों को मिलता है। अब तक लू को एक प्राकृतिक आपदा के रूप में नहीं माना जाता था, लेकिन इस फैसले से राज्य के नागरिकों को बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। राजस्थान के उदयपुर जिले में आदमखोर तेंदुए का खौफ जारी है। सितंबर महीने में ही तेंदुआ छह लोगों को अपना शिकार बना चुका है। लगातार हो रही घटनाओं से पूरे जिले में दहशत का माहौल है। उधर वन विभाग ने अभी तक तीन तेंदुओं को पकड़ने में कामयाबी हासिल की है, मगर घटनाओं से यही प्रतीत होता है कि अभी इलाके में तेंदुआ मौजूद है। तेंदुए के हमले का ताज़ा मामला शनिवार को सामने आया। उदयपुर के गोगुंदा इलाके में तेंदुए ने एक वृद्ध महिला को मौत के घाट उतार दिया। महिला का शव जंगल में मिला है। शव क्षत विक्षत अवस्था में मिला है।